कितने का बिल आया है आपका?
तीस लाख तिरानवे हज़ार एक एक इकतीस लाख का करीब करीब।
करीब करीब इकतीस लाख का। रहे हैं पैसा टाइम पे भरते थे Bijli vibhag का?
हाँ टाइम टाइम पर देते थे सब। हम आज बोले हैं कि जो कम से कम हमको बिजली तो दो तो कहता है कि जो हम दो दिन के देंगे उसके बाद हम फिर उतार लेंगे।
हम्म।
तो हम कहे
यहाँ देख लीजिए सब टोटल अमाउंट जो यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है वो तीस लाख तिरानवे हजार चौहत्तर रुपए और पचपन पैसे का है। और यहाँ देखिए amount to be adjusted in recharge only, मतलब कि जो प्रीपेड मीटर होता है, रिचार्ज वाला मीटर होता है, उस तरीके से ही ये अमाउंट एडजस्ट होगा। रिचार्ज वाला मीटर है प्रीपेड, जैसे रिचार्ज करवाया जाता है मोबाइल में।
हाँ रिचार्ज वाला मीटर हाँ रिचार्ज मोबाइल से होता है वही वही है सर। सर छप्पर डूब जाता है हमको पानी इतना आता है इससे।
यहाँ देख लीजिए, और इनके हक के लिए कोई अगर नहीं लड़ेगा, ये देखिए ना एक पंखा रखा हुआ है दोनों रूम में, एक पंखा, ऊपर वाला पंखा इस रूम में नहीं है, एक बल्ब है। क्या हालत? और समझ
दिन में तो कैसी कर गुजार लेते हैं पेड़ उड़ तर बैठ कर लेकिन रात में हम बच्चे के लेकर बहुत हम लोग रोते हैं भी जो बर्दाश्त नहीं करता है बच्चा।
हाँ। तड़पते रह जाते हैं रात।
तड़पते रह जाते हैं रात रात भर सर।
लेकिन जरा सोचिए कि आप इस गरीब की कुटिया में रहते हो और आपका बिजली का बिल मुकेश अंबानी के बराबर आ जाए तो कैसा रहेगा। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं बिहार के सिमरा गांव की, बिहार के Muzzafarpur जिले के सिमरा गांव की। यहाँ पे रहने वाले ये जो दो शख्स हैं, इनके नाम पे एक मीटर रहता है, इनके नाम पे जो मीटर रहता है उसका बिल आता है तीस लाख तिरानवे हजार चौहत्तर रुपए पचपन पैसे। अब समझ जाइए कि एक गरीब परिवार के अंदर से एक गरीब परिवार के घर का खर्च, जो बिजली का खर्च है वो क्या तीस या इकतीस लाख रुपए हो सकता है? और अगर नहीं हो सकता है तो इतनी बड़ी चूक Bijli vibhag से कैसी हो गई? कितने का बिल आया है आपका?
तीस लाख तिरानवे हज़ार एक एक इकतीस लाख का करीब करीब।
करीब करीब इकतीस लाख का। तो इकतीस लाख का बिल में इकतीस लाख का क्या जला दिए घर में, क्या बिजली का उपयोग कर लिए?
सर देखिए रहे हैं कि जो हमको पाँच चार गो बॉल जलता है बस आ दो तीन गो अथी चलता है पंखा बस।
हम्म। अच्छा, मतलब कि चार बॉल और दो पंखा चलने की वजह से आपका बिल इकतीस लाख का आ गया है।
जी जी और वह कल है ऊपर देख लीजिए कोई भी कहेगा झूठ जो मोटर सोटर कुछ नहीं हमको इतना ही हैबे करे। और तब हमारा ऊपर इतना क्षति दिया है जो हम लोग खाना भी नहीं खाए दो दिन ऐसे भूखे रह गए दो दिन।
समझ जाइए। अच्छा,
और उस दिन से हम मर रहे हैं गर्म से जो बिल ही नहीं बाकी है।
समझ जाइए कि आ, समझ जाइए कि आप अपने घर में एक मध्यम वर्गीय परिवार अगर होता है कोई, वो अपने घर में TV, washing machine, fridge, AC सब कुछ चलाता है, फिर भी बिल जो है वो इकतीस लाख रुपए नहीं आता है। लेकिन एक गरीब घर का इंसान जब चार बल्ब दो तीन पंखे चलाता है घर में, उसके बिजली का बिल इकतीस लाख रुपए आ जाता है। घर में मोटर वगैरह है?
कुछ नहीं है सर सब में चेक किया जाए कुछ नहीं है।
नहीं सर कुछ नहीं है। कुछ नहीं है कुछ जे कर लिया जाए। अब गरीब आदमी खुरपी के बन कोदारी के बन करके सर खाते हैं।
हमको कुछ नहीं है। खुरपी के काम कोदारी के बंद करते हैं हम कहाँ से लाएंगे बिजली भी महीने महीने देते हैं।
अब महीने महीने भी बिजली भरते हैं। तो भी माने हमको
मतलब ईमानदारी से बिजली भर रही बिजली।
जी।
ईमानदारी से बिजली भर रहे हैं तो भी माने देखिए क्या कर दिया सर।
अच्छा, कैसे पता चला कि इकतीस लाख रुपए बिजली का बिल हो गया?
बिजली जब कटा ना चार सौ रुपया तब
हाँ,
तब हम गए ब्रांच पर।
जाए ब्रांच में तब वह इनको भेजा पर्ची लेकर तो कहता है जो बत्तीस इकतीस लाख के माने बिल है आपका।
इकतीस लाख का बिल है, इसको चुकाइए तब बिजली देंगे।
हाँ बोलू तो उतना चुकाना हो नौ लाख चुकाना होगा।
हाँ नौ लाख बोलो अभी भी चुकाइए तब ये बिजली चालू करेंगे।
मतलब बोला गया नौ लाख रुपए अभी दीजिए तब बिजली चालू होगा, अन्यथा आप लोग गर्मी में मरिए।
हाँ तब ये हाँ तब बिजली चालू करेंगे।
हाँ हाँ बोला है जो इतना पैसा देगा तो
हाँ इतना तो कमरे में मोड़िए।
अभी कित
तब हम
रहेगा ना तो गर्मी में
कित
तब वहाँ से हम चलाए हैं।
मरिए।
चले आए हैं,
अन्हार में रहिए।
हाँ।
कितने दिन से गर्मी में मर रहे हैं ऐसे?
लगभग दस दिन हो गया लगभग।
दस दिन दस दिन हो गया।
दस दिन से ऐसे गर्मी झेल रहे हैं
जी जी।
हाँ एनाहिते झेल रहे
घर के,
बर्दाश्त नहीं होता है, दो बच्चा है वो लाए लाए करता है गर्मी से।
फिर भी आप गर्मी झेल रहे हैं। पैसा टाइम पे भरते थे Bijli vibhag का?
हाँ टाइम टाइम पर देते थे सब।
हाँ सर सारा बिल है सर।
हम लोग अपने सोचते हैं कि जो सरकार का बिल हम काहे रखेंगे तो भी हमारा ऊपर इतना क्षति होता है।
सही बात है। अब जरा देखिए कि एक गरीब परिवार है और परिवार के अंदर यहाँ पर देख लीजिए आय की सोर्स क्या है, अ, कमाते क्या, किस तरीके से कमाते हैं?
कमाते हैं खुर कभी खुरपी के रोज़गार लग गया तो वो में कमा लेते हैं, कभी कोदारी के लग जाता है तो वह कमा लेते हैं।
अच्छा, मतलब मतलब कि मजदूरी करते हैं।
मजदूरी करते हैं।
बहुत ही मतलब कहा जाए तो गरीब परिवार से आप लोग आते हैं।
बहुत गरीब परिवार से देखते हैं दो बकरी है वह।
अब समझिए कि इस वर्ग के, इन वर्ग के लोगों को अगर इस तरीके से पीड़ित और परेशान किया जाएगा तो ये, ये लोग कहाँ जाएंगे? Bijli vibhag से जब संपर्क करते हैं तो वहां से अभी तक कोई एक्शन नहीं लिया गया।
कुछ नहीं दे रहा है वो उन्होंने, कुछ नहीं दे रहा है।
कुछ नहीं दे रहा है।
हम आज बोले हैं कि जो कम से कम हमको बिजली तो दो तो कहता है कि जो हम दो दिन के देंगे, उसके बाद हम फिर उतार लेंगे।
हम्म,
तो हम कहीं दो दिन के नहीं लेंगे।
हम्म।
जब हम दो दिन के लेकर क्या करेंगे, हम जाएंगे जिला अधिकारी यहाँ, हम अपना अधिकार मांगेंगे।
लग रहा है अधिकार मिलेगा बिहार में,
लेकिन हमको नहीं बुझा रहा है कि जो मिलेगा।
नहीं मिल रहा। ढोली से भेजता है घोसरमा घोसरमा से भेजता है ढोली।
ढोली से बेचता है घोसरमा, घोसरमा से बेचता है डोली लगातार।
लेकिन लेकिन बिजली का बिल कम करने का नाम नहीं ले रहे।
कितना बार दौड़ते हैं दिन भर में, कुछ नहीं सुनवाई है सर।
अब आप कहेंगे कि ये बातें झूठ हो सकती हैं, फर्जी हो सकती है, ये फरेब हो सकता है, तो जरा इस बिल पे गौर फरमाइए। यहाँ आपको नजर आएगा कि पूरा जो अमाउंट है, यहाँ देख लीजिए, सब टोटल अमाउंट जो यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है वो तीस लाख तिरानवे हजार चौहत्तर रुपए और पचपन पैसे का है। और यहाँ देखिए amount to be adjusted in recharge only, मतलब कि जो प्रीपेड मीटर होता है, रिचार्ज वाला मीटर होता है, उस तरीके से ही ये अमाउंट एडजस्ट होगा। रिचार्ज वाला मीटर है प्रीपेड, जैसे रिचार्ज करवाया जाता है मोबाइल में,
हाँ रिचार्ज वाला मीटर, हाँ रिचार्ज मोबाइल से होता है, वही वही है सर।
फिर भी इस तरीके का चीज़ हुआ है।
तब भी इस तरह के करे करे हुआ है हम पर।
वो डेढ़ डेढ़ महीना हुआ है माने रिचार्ज अथी मीटर लगाया
डेढ़ महीना का लगभग हो गया मीटर लगाया
तो मीटर में रिचार्ज वगैरह करवाते होंगे तभी बिजली जलती होगी।
हुआ।
हाँ।
जी जी न, नहीं जला कोई
Bijli vibhag का तो कोई बकाया नहीं होगा।
नहीं बकाया नहीं है रहा है वह कहे ना दो हज़ार रुपया
बकाया नहीं।
हाँ, दो हज़ार रुपये बस बकाया था।
बकाया रहा है। हाँ वही में से माने सब काट के पंद्रह सौ रुपया बचा है।
हाँ
अच्छा, अभी भी पंद्रह सौ रुपया ही बचा है।
हाँ अब हाँ अभी पंद्रह सौ है सरकार के हमारा इधर।
हाँ। तो हम भुगतान करने के लिए तैयार है, लेकिन लाइन देने के लिए तैयार नहीं है।
घर में क्या क्या जरा दिखाइए, कितना रूम है घर में?
चलो।
देखिए ना सर, दुइये गो रूमे है, एगो
दो रूम है इनका। और जरा देखिए यहाँ पे आप आएंगे तो जरा इधर आ जाइए, यहाँ
ना देख
और और सब कुछ देख लीजिए सर,
देखिए दो रूम है। और आपको लग, आप देखेंगे तो आपको लगेगा नहीं कि भाई यहाँ एसी और बड़े-बड़े उपकरण चला चलाया जा रहा होगा।
एसी या कुछ हम गरीब आदमी है, ई सर छप्पर डूब जाता है हमको पानी इतना आता है
यहाँ देख लीजिए। और इनके हक के लिए कोई अगर नहीं लड़ेगा, ये देखिए ना एक पंखा रखा हुआ है, दोनों रूम में एक पंखा, ऊपर वाला पंखा इस रूम में नहीं है, एक बल्ब है। और समझ जाइए ना कि छोटी मोटी बात होती तो इग्नोर कर देते।
और और बात है सर, और बात है कि जो हमको ज़मीन जायदाद नहीं है, हम बिहार सरकार खेत में बसे हुए हैं, वो भी कागज़ हमको नहीं है, वो भी हम सरकार से मांग कर रहे हैं।
हाँ। अच्छा। अच्छा। तो सरकार ने अभी तक कोई मदद की है?
अभी अभी तक सरकार वो भी मदद नहीं किए हैं, भूमिहीन है हम।
मतलब भूमिहीन हैं आप। और इतने गरीब लोग हैं और इस तरीके से इन्हें लाचार, परेशान और दर बदर की ठोकर खाने पे मजबूर किया जा रहा है। ये Muzzafarpur जिला है और Muzzafarpur जिला के तमाम जिलावासियों से ये अनुरोध है कि इनकी कहानी को दूर तक पहुंचाइए और उन लोगों तक पहुंचाइए जहां जा करके इनकी कहानी पे कार्रवाई हो सकती है। पूरा परिवार गर्मी को झेल रहा है और इस बढ़ती हुई गर्मी में इनका लाइन काट करके छोड़ दिया गया है। समझ जाइए कि इनके ऊपर क्या बीत रही होगी, इस वक्त किस तरीके से गुजारा होता होगा। दिन में तो किसी तरह गुजारा हो रहा होगा, रात का क्या हाल होता
सर दिन में तो कैसी कर गुजार लेते हैं पेड़ उड़ तर बैठ कर, लेकिन रात में हम बच्चे के लेकर बहुत हम लोग रोते हैं भी, जो बर्दाश्त नहीं करता है बच्चा, तड़पते रह जाते हैं रात रात भर सर, लेकिन बिजली देने के लिए तैयार नहीं है।
हाँ। तड़पते रह जाते हैं रात, लेकिन बिजली देने के लिए तैयार नहीं बिजली विभाग। समझ जाइए कि ये हालत है हमारे बिहार की और एक अधिकारी के गलती के वजह से, bijli vibhag की गलती के वजह से ये पूरा परिवार पूरी रात तड़पता है, इस भीषण गर्मी में बिना बिजली के तड़पता है। क्या इसी को आधुनिकीकरण कहेंगे? क्या इसी को हम कहेंगे कि भाई हमारा बिहार बदल रहा है? जी नहीं, हमारा बिहार और ज़्यादा गर्त में जा रहा है। जब तक गरीब लोग, गरीब लोग, लाचार लोग इस तरीके से परेशान होंगे, तब तक ये नहीं कहा जा सकता कि हमारा बिहार बदल रहा है या फिर बिहार का विकास हो रहा है।